हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल Safety Gyan में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है Parts of Crawler Crane. आज के इस ट्रेनिंग के दौरान हम Crawler Crane के कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं उसके विषय में डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। यदि आप Crawler Crane के पार्ट्स के विषय में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखें, इसे स्किप करके ना देखें। यदि आप Crane के विषय में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो Crane से रिलेटेड हमारा अन्य video types of crane, parts of mobile crane, how to inspect mobile crane जरूर देखें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उन सभी वीडियो का लिंक दिया गया है। ट्रेनिंग कंटेंट। आज के इस ट्रेनिंग के दौरान हम जानेंगे Crane के विषय में, Types of Crane के विषय में, Crawler Crane के विषय में, रिगिंग एंड लिफ्टिंग के लिए Crawler Crane का प्रयोग क्यों करें, उसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, क्या-क्या एडवांटेज हैं उसके विषय में, Crawler Crane के पार्ट्स के विषय में, Crawler Crane के पार्ट्स के function के विषय में। Crane Crane एक प्रकार का मशीन है जो hoist rope, wire rope, chain और रिब्स से इक्विप्ड होता है, जिसका प्रयोग मटेरियल को लिफ्ट, शिफ्ट, लोअर और हॉरिजॉन्टली मूव करने के लिए किया जाता है। इसका प्रयोग मुख्यतः हैवी मटेरियल को उठाने या एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट करने के लिए किया जाता है। Crane के प्रयोग से हमारा काम आसानी से बिना किसी इंजरी, इंसिडेंट और प्रॉपर्टी डैमेज के कम समय में पूरा हो जाता है। Types of Crane. अब हम यहाँ Types of Crane के विषय में जानेंगे। दुनिया में Crane के बहुत सारे प्रकार हैं। दुनिया में बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के Crane यूज होते हैं, लेकिन उनमें से कुछ Crane के विषय में हम यहाँ डिस्कस करेंगे जिनका प्रयोग मैक्सिमम कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज और ऑपरेशनल इंडस्ट्रीज में किया जाता है। Crane मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। Mobile crane. Mobile crane वह Crane होता है जो आसानी से एक जगह से दूसरे जगह मूव कर सकता है। दूसरा स्टेशनरी Crane. स्टेशनरी Crane वह Crane होता है जो एक जगह पे फिक्स होता है। Mobile Crane भी कई प्रकार के होते हैं, जिनमें से कुछ के बारे में हम यहाँ डिस्कस करेंगे। Crawler crane, tyre mounted crane. Crawler crane मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, mechanical crane and hydraulic crane. Crawler crane. Crawler crane का अपर कैरेज क्रॉलर के ऊपर फिक्स होता है, जिसका अपर डेक और अटैचमेंट 360 डिग्री में रोटेट करता है। Crawler Crane के साथ बॉक्स या लाइटिक बूम फिक्स होते हैं, जिनके साथ ऑप्शनल जिप भी यदि रिक्वायर्ड हुआ तो फिक्स किया जा सकता है। एडवांटेज ऑफ Crawler Crane या advantage to use of crawler crane. अब हम Crawler Crane के प्रयोग करने के क्या-क्या एडवांटेज हैं उसके विषय में डिस्कस करेंगे। इससे हमें हाई लेवल का स्ट्रेंथ मिलता है। Crawler Crane लोड के साथ मूव या ट्रैवलिंग के लिए कैपेबल होता है। Crawler crane cost effective solutions provide करता है। Crawler Crane साइड पे आसानी से मूव कर सकता है तथा कम सेटअप में मटेरियल या इक्विपमेंट को लिफ्ट कर सकता है।
Parts of Crawler Crane. अब हम Crawler Crane के कौन कौन से पार्ट्स हैं उसके विषय में डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। क्रॉलर Crawler Crane का वो पार्ट है जिसके सहारे Crane एक जगह से दूसरे जगह मूव करता है या Crane का अपर पार्ट जिसके ऊपर फिक्स होता है। Operator cabin. Operator cabin crane का वो पार्ट है जहां से Crane ऑपरेटर Crane को ऑपरेट करता है तथा लिफ्टिंग या शिफ्टिंग के काम को पूरा करता है। गैंट्री और ए फ्रेम। गैंट्री और ए फ्रेम Crane का वो पार्ट होता है जिस पे ब्रिडल फिक्स होता है। इनर बेल और ब्रिडल। इनर बेल और ब्रिडल तथा आउटर बेल और ब्रिडल Crane का वो पार्ट होता है जिसके बीच में बूम होइस्ट रिब होता है जिसके द्वारा बूम को अप या डाउन किया जाता है। बूम स्टॉप, यह बूम को अप या डाउन मूवमेंट के दौरान स्टॉप करने का काम करता है। बूम होइस्ट रिबिंग, यह बूम को सेफली अप एंड डाउन करने का काम करता है। बूम पेडेंट और सेक्शन, यह रिबिंग तथा ब्रिडल के साथ अटैच होता है और बूम को अप एंड डाउन करने का काम करता है। बेस और बूम फुट सेक्शन, यह Crane का बेस बूम सेक्शन होता है। बूम इंसर्ट और सेक्शन। मेन हुक, इसका प्रयोग मटेरियल को लिफ्ट या शिफ्ट करने के लिए किया जाता है। मुख्यतः इसका प्रयोग हैवी मटेरियल को लिफ्ट या शिफ्ट करने के लिए किया जाता है। एक्सिलरी हुक, इसका प्रयोग जिब या लफिंग बूम के साथ लाइट मटेरियल को उठाने के लिए किया जाता है। जिप बैक स्टे पेडेंट और बैक स्टे, इसका प्रयोग जिप को रेस्ट या सपोर्ट करने तथा लफिंग बूम को अप एंड डाउन करने के लिए किया जाता है। जिब मास्ट और गैंट्री, जिब या लफिंग बूम को सपोर्ट या फिक्स करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। Jib forest pendant. Main hoist line. Main hoist line main hook के साथ अटैच होता है जो मेन हुक के साथ साथ मटेरियल को लिफ्ट या शिफ्ट करता है। एक्सिलरी होइस्ट लाइन, यह एक्सिलरी हुक के साथ अटैच होता है जो एक्सिलरी हुक के साथ मटेरियल को लिफ्ट या शिफ्ट करता है। जिब जिब और लफिंग बूम मेन बूम के हाइट को एक्सटेंड करने के लिए उसके साथ अटैच किए जाते हैं। Over hoist limit switch. Over hoist limit switch एक सेफ्टी डिवाइस होता है जो होइस्ट के साथ फिक्स किया जाता है, जो हुक को बूम ट्यूब के साथ हिट या टच होने से बचाता है तथा एक लिमिटेड डिस्टेंस तक ही हुक को ऑफ करने के लिए अलाउ करता है। उस लिमिट को क्रॉस करने पे होइस्ट के function को कट ऑफ कर देता है तथा Crane के function को लॉक कर देता है। Hook latch. Hook latch crane के हुक के साथ फिक्स होता है जो सीलिंग को हुक से बाहर निकलने से या आने से रोकता है। आप यहाँ इस पिक्चर में हुक लैच को देख सकते हैं।
Boom angle plate pointer. Boom angle plate pointer crane के बूम के बेस सेक्शन के साथ फिक्स होता है जो बूम के एंगल को इंडिकेट करता है। Boom limit switch. Boom limit switch एक सेफ्टी डिवाइस है जो बूम को एक लिमिट में अप एंड डाउन होने के लिए अलाउ करता है तथा उस लिमिट को क्रॉस करने पे बूम के अप एंड डाउन के function को कट ऑफ कर देता है। आप यहाँ इस पिक्चर में बूम लिमिट स्विच को देख सकते हैं जो ज़्यादा ऑफ होने पे कट ऑफ करता है। बूम एक लिमिट से ज़्यादा ऑफ होने पे यह लीवर बूम के द्वारा प्रेस होता है, जिसके बाद सेंसर बूम के function को कट ऑफ कर देता है। आप यहाँ इस पिक्चर में बूम लिमिट स्विच को देख सकते हैं जो बूम के एक लिमिट से ज़्यादा डाउन होने पे उसके function को कट ऑफ करता है। यह बूम के द्वारा हमेशा कनेक्ट होता है, लेकिन बूम के एक लिमिट से ज़्यादा डाउन होने पे यह बूम से डिस्कनेक्ट या फ्री हो जाता है तथा बूम के function को लॉक कर देता है। Hook sleeve. Hook sleeve crane का वो पार्ट होता है जिस पे Crane का होइस्ट रोटेट करता है। आप इस पिक्चर में हुक स्लीव को देख सकते हैं। Counter weight. Counter weight crane का स्ट्रक्चरल पार्ट होता है जिससे Crane को स्टेबिलिटी एंड बैलेंस प्राप्त होता है। काउंटर वेट बढ़ाने से या घटाने से Crane का कैपेसिटी बढ़ता या घटता है। हाई गैंट्री और मास्ट। हाई गैंट्री और मास्ट Crane का स्ट्रक्चरल पार्ट होता है जो मेन बूम के अपोजिट डायरेक्शन में उसके साथ फिक्स होता है, जो Crane के बूम को स्टेबिलिटी तथा बैलेंस प्रोवाइड करता है तथा उसे अप एंड डाउन करने में हेल्प करता है। मास्ट हमेशा हाई कैपेसिटी के Crane के साथ फिक्स होता है। Super lift counter weight. Super lift counter weight एक प्रकार का काउंटर वेट होता है जो हैवी लिफ्ट Crane के साथ फिक्स होता है, जिसका प्रयोग Crane के कैपेसिटी को बढ़ाने या घटाने के लिए किया जाता है। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, कमेंट करें। यदि सेफ्टी से रिलेटेड किसी अन्य टॉपिक पे जानकारी चाहिए तो वो भी कमेंट में लिखें, हम आपके लिए उस टॉपिक पे वीडियो बनाएंगे। प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching and your support.